जो आपने दिखाया वो काफी हद तक सही है, लेकिन इसकी डिटेल में जाना पड़ेगा।
हाँ जी। बताएँ।
देखिए, Australia में जो आज की डेट में रिटेल सेक्टर में काम कर रहे हैं बच्चे, इंटरनेशनल students, उनको पहले 40 आवर्स जॉब अलाउड था, गवर्नमेंट ऑफ Australia ने उनको अनलिमिटेड जॉब अलाउड कर दिया हैगा।
हम्म हम्म
तो रिटेल की मैं बात करूं तो कोई कोल्स में काम कर रहा है, बिग, बिग डब्ल्यू में काम कर रहा है, उनको जॉब अलाउड हैगा और वो बच्चे जॉब कर रहे हैंगे।
हम्म
जो बच्चे एज केयर में काम कर रहे थे, 40 आवर्स की रिस्ट्रिक्शन है उनके ऊपर, जॉब की रिस्ट्रिक्शन 40 आवर्स की रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वो बच्चे अनलिमिटेड काम कर सकते हैं।
हम्म हम्म
जो बच्चे एक साल से ज्यादा आए हुए हैं Australia में, जो भी बच्चा काम कर रहा हैगा उसका सुपर कटता है, वो अपने सुपर को विड्रॉ कर सकता है।
हम्म
देखो अमर, एक चीज आपको बहुत बड़ी डिफरेंशिएट करनी पड़ेगी Canada में स्टूडेंट वीजा में और Australia स्टूडेंट वीजा में।
हम्म
आप Canada में स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम के अंदर अप्लाई करते हैं, एक साल की आप लिविंग कॉस्ट इनिशियली आप सबमिट करते हैं, ट्रांसफर करते हैं और उसके बाद आपका वीजा ग्रांट होता है। मैं सही कह रहा हूं?
बिल्कुल सही है।
Australia में आप 10 पैसे ट्रांसफर नहीं करते, आप एक कमिटमेंट करते हैं। जब आपका वीजा ग्रांट होने जा रहा होता है, Australia गवर्नमेंट साफ पूछती है कि आपके पास एक साल की लिविंग कॉस्ट और एक साल की ट्यूशन फी है।
हम्म
आप उसके एविडेंस सबमिट करते हैं कि सर हमारी Australia में ऑन एन एवरेज आज की डेट में एक साल की लिविंग कॉस्ट $23,000 की है।
हम्म
आप कहते हैं कि मेरे पास $23,000 की लिविंग कॉस्ट है और एक साल की ट्यूशन फी है, तब जाके आपको वीजा ग्रांट होता है।
ओके।
अगर आप ये दो क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर रहे हैं तो आपका वीजा ही नहीं लगेगा। बच्चे जब वीजा का टाइम आता है तो सारे फंड्स अवेलेबल होते हैंगे, और जब बच्चे यहां पे पहुंच जाते हैंगे तो वो कोशिश करते हैं कि हम केवल कमा के फीस भी कर लें और लिविंग कॉस्ट भी कर लें।
या
तो आज की डेट में प्रॉब्लम उन बच्चों को आ रही है जिनके पास लिविंग कॉस्ट नहीं था, लिविंग कॉस्ट पेपर पे दिखा दिया गया, यहां पे पहुंच गए और बहुत रिसेंटली पहुंचे हैंगे, 2-4-5 महीने हुए हैंगे, तो वो अभी सुपर उनका विड्रॉ नहीं कर सकते हैंगे।
बच्चों को केवल उनको दिक्कत आ रही है।
हम्म।
ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट कह रही है कि आपने जब वीजा ग्रांट हुआ और अभी एक साल नहीं हुए तो आपने फंड्स दिखाए थे, तो वो फंड्स कहाँ चले गए हैंगे? mister Morrison ने, प्राइम मिनिस्टर ने यही कहा हैगा कि जो फंड्स आपने दिखाए थे एक साल पहले, अभी आपको चार महीने हुए हैं और आपने कहा था हमारे पास एक साल के फंड्स रेडी पड़े, तो वो फंड्स कहाँ चले गए?
That's a, that's a good that that that's a good point. हम्म।
आप उन फंड्स को यूज करिए।
हम्म हम्म। यहाँ पर स्टूडेंट कुछ और तरीके से ये बोल रहे हैं कि Australia के लिए हमने अपनी ज़िंदगी इन्वेस्ट कर दी, Australia के लिए हमने फलाना किया, हमने पैसे दिए, हम ये काम कर रहे हैं, तो Australia की गवर्नमेंट हमें कोरोना वायरस के टाइम पे हमें क्यों नहीं सपोर्ट करती? इसके मुकाबले में जो Canada की गवर्नमेंट, आपने सुना होगा कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर जो आए हैं जिनके पास एक eligible एक वर्क एक्सपीरियंस, वर्क आवर्स रहे हैं पिछले बारह महीने में, तो उनको कैनेडियन गवर्नमेंट कुछ पैसे दे रही है। उसके बारे में और मैं बात करूंगा कितने पैसे दे रही है, लेकिन उसको देखकर ये बोल रहे हैं कि यार Canada अच्छा है, बेकार हम Australia में फंस गए। तो ये अनजस्टिफाइड है अकॉर्डिंग टू you कि जो अगर पैसे अगर आप एक साल के लिए आप पहले से इंतजाम कर चुके हो या कर करके आपने वीज़ा लिया है, उसको क्यों नहीं यूटिलाइज करते? Why are you depending on expecting the Australian government to pay?
Very true.
Okay, that's that's ये आपकी खबर uh, इंडिया के अखबारों में भी आई है एक्चुअली, पर उन्होंने भी इस बारे में ज़्यादा इसका रिसर्च करके नहीं दिया, ऐसी एक आर्टिकल डाल दिया।
हाँ, ये हो सकता है क्योंकि लोग डेप्थ में नहीं जाना चाहते जाते हैंगे और एक ने बिना समझे बिना डेप्थ में जाए हुए कुछ बोल दिया, लोग उसको फॉलो करने लगते हैं।
हाँ।
तो जो आप दिखा रहे हैं मिस्टर मॉरिसन, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, काफी हद तक सही है कि उन्होंने कोई एडिशनल सपोर्ट इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को नहीं दी है ये, लेकिन कुछ चेंजेस करे गए हैं।
हम्म।
जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा, जो बच्चे एज केयर में काम कर रहे हैं, जो रिटेल सेक्टर में काम कर रहे हैं, जो नर्सिंग में काम कर रहे हैं, उनकी जो फोर्टी आवर्स की रिस्ट्रिक्शन जो उनके वीजा के साथ एसोसिएटेड होती वो हटा दी गई है। वो बच्चे अनलिमिटेड काम कर सकते हैं।
हम्म
दूसरी चीज, अगर कोई ये कहे कि बच्चे यहाँ पे इंटरनेशनल स्टूडेंट भूखे मर रहे हैं तो ऐसा गलत होगा अमरजोत।
हम्म।
सैकड़ों इंडियन ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें मैं भी इन्वॉल्व हूं एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ, हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की सपोर्ट कर रहे हैं। हम उनको पैसे नहीं दे रहे हैं, लेकिन जो सर्वाइवल के लिए उनको खाना चाहिए हैगा, जो भी फूड मटेरियल, जो एसेंशियल गुड्स चाहिए हैं, सैकड़ों ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की मदद कर रहे हैं। मैं एडिलेड में रहता हूं, साउथ Australia में रहता हूं, गुरुद्वारे से सैकड़ों लंच और डिनर पैक होके इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को डिलीवर करे जा रहे हैं। हाँ, मैंने जैसे आपसे कहा, हम कोई ट्यूशन फी बच्चों को नहीं पे कर रहे हैं, हम बच्चों को कोई 500 डॉलर कैश में नहीं दे रहे हैं, लेकिन अगर किसी भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को सर्वाइवल के लिए खाना चाहिए हैगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है।
Sure sure.
इवन यूनिवर्सिटीज इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एसेंशियल फ़ूड आइटम्स प्रोवाइड कर रहे हैंगे ताकि कोई भी बच्चा भूख के कारण सफ़र ना करे।
या ये और जो नॉन प्रॉफिट एजेंसीज गुरुद्वारे वाला रिलीजियस इंस्टीट्यूशन नॉन प्रॉफिट जो आपकी जो ह्यूमैनिटेरियन एजेंसी होती हैं वो तो ऑल ओवर Canada में अमेरिका में भी हर जगह जो इंटरनेशनल जो रेजिडेंट्स हैं चाहे चाहे विजिटर हो चाहे फॉरेन वर्कर हो या स्टूडेंट्स हो तो उनको राशन पानी में तो हेल्प कर ही रहे हैं ये तो इसमें कोई शक नहीं है हर जगह कर रहे हैं।
राइट
यहाँ पर एक्चुअली कुछ कुछ मेरे भी क्लाइंट्स हैं जो जो स्टूडेंट वीज़ा पे आए हुए हैं Canada में। कुछ कुछ लोगों ने रेडियो पे भी कहा है कि यार इस Canada अच्छा रहा अब अच्छा हुआ Canada आ गए क्योंकि यहाँ जो क्वालिफाई कर रहे हैं उनको two thousand dollars Canadian dollars per month और अप टू फोर मंथ्स अभी तक चार महीने का इन्होंने अनाउंस किया है। चार महीने तक अभी तक डिपेंडिंग ऑन के कोरोना वायरस कब तक चलता है तो बहुतों को तो आ भी गए हैं। That means you apply quickly online online you apply और विद इन थ्री बिज़नेस डेज़ आपको दो हज़ार डॉलर क्लिक आपके अकाउंट में डायरेक्ट डिपॉजिट होता है। और उनको 2000 आ भी गए हैं और they are expecting of course for the whole four month so आठ हज़ार डॉलर तक आप मान के चलें कि एक एक स्टूडेंट को जिस, जिसने पिछले बारह महीने में एटलीस्ट उसके जो घंटे मिला के जो फाइव थाउज़ेंड डॉलर्स का उसने इनकम शो करी है तो उसको दो दो हज़ार मिलने वाले हैं। तो आप टिपिकली मान के चलो कि अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पर जैसे एक साल से है और उसने जैसे ट्वेंटी आवर्स काम कर रहा है डिपेंडिंग ऑन you know maybe दस बारह डॉलर अगर वो घंटे के उसने कुछ भी काम किया है तो अगर उसने एक महीने के पाँच सौ डॉलर भी कमाए I mean just just an मोटा मोटा आइडिया और अगर पूरे साल की इनकम फाइव थाउज़ेंड से ऊपर है तो आज की डेट में वो टू थाउज़ेंड डॉलर्स अ मंथ वो क्लेम कर रहा है। I mean he is getting the money And some people have said, you know, I think Canada is the best. Australia is giving me zero, Canada is giving me 2000. What do you say about this?
ये गलत हैगा।
<laughs>
आप आप सच सुनिए, देखिए मैं फैक्ट पे बात करूँगा।
हाँ जी हाँ जी I know I know
आप, आपके यहाँ पे कितने कितने ऐसे लोग स्टूडेंट वीज़ा पे आए जिनके पार्टनर को वीज़ा लग गया?
जो स्पाउस
Australia में, Canada में नहीं लगता है ना, ओपन वर्क परमिट के लिए आप अप्लाई करते हैं, वन परसेंट लोगों का वीज़ा लगता है ओपन वर्क परमिट में।
हाँ जी। हाँ हाँ it's it's a low rate
हमारे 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 आप Australia में आप आइए, आप डिप्लोमा के लिए आ रहे हैं, आप मैरिड हैं, आपकी मिसेस का भी वीज़ा लगता है, मिसेस को वर्क राइट मिलते हैं।
हाँ।
आप मास्टर की क्वालिफिकेशन के लिए आते हैं, आपकी मिसेस आपकी मिसेस या हस्बैंड के पास अनलिमिटेड वर्क राइट होते हैंगे, अनलिमिटेड वर्क राइट।
या
एक एक मैं अमर, मेरे सैकड़ों क्लाइंट ऐसे हैं जो अपने पार्टनर के साथ Australia में हैं और पचास हज़ार से लेके लाख लाख डॉलर साल के अर्न कर रहे हैं Australia में।
ये ये रूल तो Canada में भी है।
दूसरी चीज दूसरी चीज नहीं, देखिए आप क्या ओपन वर्क परमिट अप्लाई करना पड़ता है, बात पहले स्टूडेंट वीजा लग जाता है, उसके बाद आप ओपन वर्क परमिट अप्लाई करते हैं। और 10 साल का मेरा एक्सपीरियंस है, हार्डली 5% लोगों का, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का इंडिया से ओपन वर्क परमिट वीजा लगता है। हमारे यहाँ
उसकी वजह कुछ और है, उसकी वजह कुछ और है, हम बात के बारे में बाद में बात
देखिए वो वजह तो ऑस्ट्रेलिया में भी अप्लीकेबल है। हमारे यहाँ आप ऑस्ट्रेलिया में सपोज करिए मैं संजय कपूर इंडिया में हूँ, स्टूडेंट वीजा अप्लाई कर रहा हूँ, मैं मैरिड हूँ, मैं वीजा लगाता हूँ, मेरे साथ मेरी मिसेस का भी वीजा लगता है।
हम्म हम्म।
मेरी मिसेस को भी वर्क राइट अलाउड होता है। और खुदा ना खास्ता अगर मैं मास्टर के लिए आ रहा हूँ तो मेरी मिसेस के पास अनलिमिटेड वर्क राइट होगा from the day one, from the day one.
और अगर आप मास्टर्स के मास्टर्स के लिए नहीं आ रहे तो अनलिमिटेड नहीं है? और अगर आप मास्टर्स
अगर आप बैचलर और डिप्लोमा के लिए आ रहे हैं तो आपको आपके पार्टनर को 20 आवर्स पर वीक का वर्क अलाउड होता है।
हाँ।
मास्टर या पीएचडी के लिए आप आ रहे हैं तो अनलिमिटेड वर्क राइट आपके पास फ्रॉम द डे वन है।
हाँ।
दूसरी चीज अमर, हमारे यहाँ मिनिमम वेज रेट है। देखिए आज मैं ऑस्ट्रेलिया में आपसे बात करने से पहले रिसर्च कर रहा था, हमारी मिनिमम पर आवर की रेट है nineteen dollar forty nine cent.
Yeah, that's very high rate actually. Yeah.
आपके Canada का मैं देख रहा था, it is eleven dollar six cent.
Yeah, most most likely. <laughs> Which I did.
ठीक है।
Yeah, most likely. Yeah, around.
दूसरी चीज, दूसरी चीज, और आप ये चीज कंफर्म कर, हमारे यहाँ एक हर जो कैजुअल एम्प्लॉयज है या पार्ट टाइम एम्प्लॉयज है उनको लोडिंग मिलती है।
हाँ. हाँ.
लोडिंग मतलब मैं मॉर्निंग शिफ्ट में काम करता हूं मान लीजिए, तो मुझे बीस डॉलर का मेरा रेट है मान लीजिए थोड़ी देर के लिए। मैं आफ्टरनून शिफ्ट में काम कर रहा हूं तो मुझे दस परसेंट फालतू मिलेंगे, तो मुझे बाईस डॉलर मिलेंगे। मैं नाइट शिफ्ट में काम कर रहा हूं तो पंद्रह परसेंट और फालतू मिलेंगे, मतलब तेईस डॉलर मिलेंगे।
Oh, अच्छा.
मैं अगर सैटरडे को काम कर रहा हूं तो मुझे फिफ्टी परसेंट पैसे एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो अगर मैं बीस डॉलर पे काम कर रहा हूं तो सैटरडे को मुझे तीस डॉलर मिलेगा। संडे को काम कर रहा हूं तो मुझे सेवेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे। तो बीस का सेवेंटी फाइव होता है पंद्रह डॉलर, तो संडे को मुझे पैंतीस डॉलर घंटे के मिलेंगे। तो मैं यहां पे बच्चों से मिलता हूं, जो आप कमाई की बात करें, जो ऑस्ट्रेलिया में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की कमाई है वो आप Canada में सोच नहीं सकते, और मैं ईमानदारी से आपसे कह रहा हूं।
हाँ. You are you are right. I have to ask you one or two questions. But आप आपसे आपने जो बताई काफी कंपैरेटिव एनालिसिस किया आपने, ये बताएं कि जो आपने ये कहा कि आपको ये लोडिंग मिलती है और जॉब्स का परसेंटेज हाई होता है डिपेंडिंग ऑन दोपहर का और शाम का और you know रात का, तो ये सारे जॉब्स की बात कर रहे हैं आपके कुछ जॉब्स
ये सारे जॉब्स की बात है ये।
ऑल जॉब्स अच्छा।
ऑल जॉब्स मेरी मिसेज हैं ये। हेल्थ केयर में काम, मेरी मिसेज हेल्थ केयर में काम करती है, हमारा एजेंट भी है।
हाँ। हाँ।
तो अगर मेरी मिसेज संडे को जॉब करने जाती है तो उसको 75 परसेंट एक्स्ट्रा मिलते हैं। आप सैटरडे और कितने प्रोफेशन ऐसे हैं, आप सैटरडे और संडे को काम कर लीजिए, केवल हफ़्ते में आप 1200 डॉलर 1500 डॉलर कमा लेंगे।
This is a big this is a big uh, big change and big uh, comparative superiority. बाकी जैसे मैंने तो Canada में ऐसा कभी ऐसे घंटे के बेस पे कभी काम नहीं किया, लेकिन जितना मेरे को पता है कि uh, हमारे यहाँ पर जो मैं अल्बर्टा की बात कर रहा हूँ कि अगर आप आठ घंटे से ज़्यादा अगर आप एक्सीड करते हैं then it goes 1.5 times and then it goes like this. तो ऐसे ऐसे जाता है मतलब कि टोटल टोटल घंटे एक्सीड करने के बाद ऐसा।
लेकिन हमारे यहाँ भी ओवर टाइम का ओवर टाइम तो मिलता ही मिलता हैगा, लेकिन ये जो लोडिंग आफ्टरनून और नाइट शिफ्ट है ये अलग हैगा, ओवर टाइम के अलावा ये अलग हैगा।
अच्छा। यार कमाल हो गया, ये मेरे को पता नहीं था वैसे। I I did not know this ये लोडिंग वाली बात थी, मेरे को पता नहीं था। तो डेफिनेटली ये तो एक काफ़ी एक हाई, लेकिन इसके अब हम कंपैरिजन अब यहाँ पर Australia Canada immigration में अभी इस वक्त इस इस सेशन में हम उस पर नहीं जाएँगे, लेकिन आप ये बताएँ कि कि ऑन एन एवरेज जो जो स्टूडेंट 2000 या 3000 कमा रहा है, लेट्स से कि per month and about forty thousand dollars per year कमा रहा है, तो उसका इनकम टैक्स रेट क्या है?
आ, मैं देखो अमर, मैं बिल्कुल ऑनेस्ट हूँगा, मैं आपको एग्जैक्ट नहीं बता सकता। मेरे हिसाब से सिक्स थाउज़ेंड डॉलर तक तो कोई हमारे यहाँ इनकम टैक्स नहीं दिया जाता हैगा।
हाँ मोटा मोटा हाँ।
On an average I believe 15 percent tax हमारे यहाँ जाता है। हो सकता है मैं गलत भी हूं, मैं 100 परसेंट कंफर्म नहीं हूं, लेकिन मेरा जहां तक आइडिया है 15 टैक्स आपका कटता है।
पंद्रह परसेंट। अगर आप अगर आप चलो मैं थोड़ा खींच के इसको ट्वेंटी परसेंट भी कर लेता हूँ, अगर just for discussion and I am not accurate, you know we are not those experts, अगर ट्वेंटी परसेंट भी कर लेता हूँ तो one fifth of forty thousand dollar which is about आठ हज़ार डॉलर साल के बनते हैं।
हाँ राइट
अभी मैं आपको ये बता दूं कि Canada में इनकम टैक्स रेट इससे ज़्यादा ही है, इससे कम नहीं होगा, इससे कम नहीं। I mean you are looking at close to, depending on all those exemptions and आपने क्या कोई retirement account and other things, you are looking at close to between anywhere between 22 and 30 30 percent, मतलब कि one one third, you know close to one third.
राइट
आप सोचो कि एक तिहाई, अगर आपने सौ डॉलर कमाए तो सौ में से आपके थर्टी जाने ही जाने हैं income tax, the total federal income tax की बात कर रहा हूँ।
राइट।
तो इनकम टैक्स का भी कोई वो कोई ज़्यादा मतलब इतना ऐसा कोई वो नहीं है कि अगर आपके जो वेज रेट ज़्यादा हैं और इससे इनकम टैक्स ज़्यादा हो। मेरे को शायद ऐसा लगा था कि अगर अगर वेज रेट ज़्यादा है तो टैक्सेशन ज़्यादा करके गवर्नमेंट ज़्यादा खींच लेती होगी पैसा, तो that is also
नहीं, हम हमारे यहाँ।
इनकम का ब्रैकेट है, अगर sixty I mean seventy five thousand या नाइन्टी थाउज़ेंड से ज़्यादा आप पे कर रहे हैं तो आपका फोर्टी परसेंट टैक्स कटता है। लेकिन अगर आप फोर्टी फोर्टी फाइव थाउज़ेंड तक एनुअल इनकम आपकी है तो रफली अराउंड फिफ्टीन परसेंट टैक्स आपका कटता है।
Okay, okay. So coming back to our situation of the students, तो स्टूडेंट्स ये कंप्लेन क्यों कर रहे हैं? जब उनको पता था कि ये अगर अपने पैसे लेकर आने या करना है तो ये स्टूडेंट्स को इतना इतनी बातें कहने का मौका क्यों uh, कौन दे रहा है? कहने का उनका मतलब मकसद क्या है कि भाई हमें ऑस्ट्रेलिया सपोर्ट नहीं कर रही है और why should have gone to Canada instead of Australia? ये क्यों, इन, इसका सोर्स क्या है उनकी कंप्लेन का?
नहीं, देखिए, कंप्लेंट वो बच्चे कर रहे हैं ज्यादातर। देखिए, दो चीजें आप समझने की कोशिश, एक तो या तो आप नए आए हैं, मैं कितने इंटरनेशनल स्टूडेंट से मिलता हूँ कि जिन्होंने पैसे दिखाए कि पचास लाख रुपए पड़े हुए हैं और जब ऑस्ट्रेलिया में लैंड करते हैं तो हजार डॉलर के साथ आते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि हजार डॉलर के आने के बाद तीन दिन के अंदर उनका टैक्सी का लाइसेंस हो जाएगा और चौथे दिन से वो टैक्सी ड्राइव करने लगेंगे।
या अपनी प्लानिंग के प्लानिंग पढ़ाई तो उनका एक बहाना है, प्लानिंग प्लानिंग करके आते हैं, काम करना है, नोट कमाने।
राइट। हाँ, ये देखो, ये सच है अमर, इस समय हम सबके फाइनेंशियल क्राइसिस आए हैं। मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ हूँ, किसी क्लाइंट से नहीं मिल रहा हूँ, बिजनेस सफर कर रहा है। हॉस्पिटैलिटी का बिजनेस हमारे यहाँ साउथ ऑस्ट्रेलिया में लॉकडाउन नहीं हैगा, न्यू साउथ वेल्स में है, विक्टोरिया में, हमारे यहाँ साउथ ऑस्ट्रेलिया में लॉकडाउन नहीं है।
हम्म।
तो मैं अगर अभी आपसे बात करने के बाद अगर बाहर सड़क पे कहीं घूमने जाना चाहता हूँ तो मुझे कोई मना नहीं कर रहा है।
हम्म, हम्म।
लेकिन पब्लिक अपने आप घर पे बैठी हुई है, कोई नहीं निकल रहा है, कोई बाहर पे मैकडोनल्ड में खाना खाने या हंग्री जैक्स में बैठ के या केएफसी में बैठ के आधा घंटा लंच या डिनर नहीं करने जा रहा है। तो बिजनेस सफर कर रहे हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
और ये केवल ऑस्ट्रेलिया में नहीं हो रहा, ये ऑल अक्रॉस वर्ल्ड हो रहा है।
Of course, of course.
तो अगर बिजनेस सफर कर रहा है, लोग खाना खाने नहीं जा रहे हैं, मेरे दसियों क्लाइंट हैं जिनको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ और जो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में है,
हम्म।
उनके पास आज की डेट में ना के बराबर बिजनेस है, क्योंकि लोग खाना खाने नहीं जा रहे हैं। लोग खाना खाने नहीं जा रहे हैं तो जो जिनके पास आठ दस लोगों का स्टाफ होता था, आज की डेट में वहां पे कोई स्टाफ काम नहीं कर रहा है।
हम्म।
तो अर्निंग तो सबकी सफर करी है अमर, कोई ऐसा नहीं होगा जो कहे कि मेरी अर्निंग सफर नहीं करी।
हम्म, हम्म।
मेरे फ्रेंड्स टैक्सी ड्राइवर, टैक्सी का बिजनेस करते हैं, पंद्रह पंद्रह दिन हो गए टैक्सी घर पे खड़ी हुई है ये, क्योंकि लोग निकल नहीं रहे हैं।
या या
तो ये कहना कि केवल इंटरनेशनल स्टूडेंट सफर कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में, ये गलत होगा।
या या
हाँ, ये सच हैगा कि ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट ने Australian citizen, Australian permanent resident को कुछ बेनिफिट्स दिए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो बेनिफिट्स सबको मिले हैं। मुझे ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट से सिंगल सेंट नहीं मिली हैगी।
वाह वाह
मेरी मिसेस को सिंगल सेंट नहीं मिली और ना मिलेगी, क्योंकि हमारी इनकम इतनी है कि हमें as per government of Australia के स्टैंडर्ड के कि हमें हम डिजर्व नहीं करते।
श्योर
ऑन दी अदर हैंड जो लोअर लेवल के थे जिनकी जॉब्स चली गई है, गवर्नमेंट ऑफ ऑस्ट्रेलिया उनको सपोर्ट करेगी।
या ये ये बताएँ कि जो जो फॉरेन वर्कर्स हैं जो वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में जो वर्क परमिट पे आए आए हैं डायरेक्टली आए थे जो भी आपका वीज़ा कैटेगरी है फोर फाइव सेवन व्हाटएवर जिनकी जॉब्स चली गई तो उनकी उनको उनको अगर सैलरी नहीं मिल गई they have been laid off तो उनको गवर्नमेंट से कुछ पैसे मिल रहे हैं?
राइट हाँ हाँ नहीं, उनको कोई पैसे नहीं मिल रहे हैं। आज की डेट में फोर फाइव सेवन हमारा बंद हो चुका है, फोर एट टू हमारा चल रहा है।
उनको कोई पैसे नहीं मिल रहे।
हाँ, ये जरूर है, अगर मैं लॉ की बात करूं, पहले होता था कि फोर एट टू वीजा पे आप आए हैं, आपका जॉब चला गया, विद इन नाइंटी डेज अगर आप एक जॉब नहीं फाइंड आउट कर पाते तो आपका वीजा कैंसिल हो जाता है।
अच्छा।
आज की डेट में immigration किसी का वीजा नहीं कैंसिल कर रहा, because immigration is well aware कि अगर इसकी जॉब चली गई है, जो इकोनॉमी की पोजीशन चल रही है, इसको जॉब नहीं मिलेगी।
हम्म।
तो इस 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 एस्पेक्ट पे ऑस्ट्रेलिया immigration पूरी सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, किसी का वीजा कैंसिल नहीं हुआ है। बहुत सारे विजिटर इंडिया से आए थे, इंडिया की फ्लाइट्स बंद हैं।
हम्म।
पहले बहुत हमारे एक कंडीशन होती है एट फाइव जीरो थ्री, मतलब आप कोई फर्दर वीजा नहीं अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
इस केस में मैंने दसियों नो फर्दर की कंडीशन हमारे यहाँ वेव करवाना एक बहुत मुश्किल टास्क होता है, बहुत बहुत मुश्किल टास्क।
हम्म हम्म।
आज की डेट में नो फर्दर स्टे की कंडीशन ऑस्ट्रेलिया में वेव कराना कोई बड़ी टास्क नहीं है और 99.9% केसेस में बड़े आराम से नो फर्दर वेवर की कंडीशन, स्टे की वेवर मिल रहा है। तो ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट जितनी सपोर्ट कर सकती है कर रही है, लेकिन हाँ ये जरूर मैं फिर से कहूंगा, ये सच हैगा कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स या जो विजिटर वीजा पे आए हैं, गवर्नमेंट उनको कोई फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं दे रही है।
हम्म, हम्म, हम्म। चलो ये भी बात मैंने क्लियर कर दी। दोस्तों आपने बात सुनी ये मिस्टर कपूर के कि वहाँ पर उसका जो कंपैरिजन करना ये ठीक नहीं है, क्योंकि वी एक्सपेक्ट के स्टूडेंट्स वहाँ पर अपना इंतजाम करके आएंगे और ये सोचना कि भी प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया कि नहीं देना तो ये ऑस्ट्रेलिया गंदा है और Canada was a better thing. This this is like comparing apples and oranges, it's not the same comparison.
right.
बाकी मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ immigration हेल्प कंपनी का नाम है और वेबसाइट पे भी दिखा रहा हूँ उनका जो एड्रेस भी दिया हुआ है। The address is showing as 181 Marion Road Richmond SA is that is that the address?
That's that's yes, this is the address.
This is the address, and uh, Sanjay Kapoor is uh, registered uh, हमारा agent for many years uh, और इनका एडिलेड में इनका ऑफिस है। अगर आपको कोई हेल्प चाहिए है Australia immigration के संबंध में तो ज़रूर कपूर साहब को आप फ़ोन कर सकते हैं। कपूर साहब अगर आपको फ़ोन नंबर कोई देना है व्हाट्सएप नंबर देना है तो आप अपना अनाउंस कर सकते हैं यहाँ पर।
Plus six one four triple three zero three double seven four ये मेरी वेबसाइट पे भी लिखा हुआ हैगा।
हाँ जी जी हाँ बिल्कुल लिखा है। मैंने मैंने शो कर दिया यहाँ पर four three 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 zero three seven seven four plus six one से।
या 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 या
और इनके वेबसाइट पे भी आप वहाँ कर सकते हैं तो ये बात वहाँ वहाँ से भी क्लियर हो गई। मैं आपको एक जाते जाते आपको एक चीज़ दिखा दूँ अगर आपको इंटरेस्ट है क्योंकि I know you are immigration professional want to see your interest आपको शायद स्क्रीन पे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बताएँ मेरे को दिख रहा है आपको स्क्रीन पे?
please या हाँ दिख रहा हैगा।
इसको कहते हैं Canada Emergency Response Benefit CERB कहते हैं इसको हर एक स्टूडेंट हर एक वर्कर को पता है। क्या अप्लाई करो भाई? C R B C R B C R B that mean C E R B so C R B का मतलब ये है कि कोरोना वायरस के चलते अगर आपको ले ऑफ हो गया है कुछ, अगर ऐसा वैसा कुछ मतलब आपको हो गया है तो आपको 500 डॉलर एक हफ्ते का you know that means close to ये आपका हो गया चार महीने के लिए आप सोचो आठ हज़ार डॉलर तक का कैश मनी आपके अकाउंट में डिपॉजिट करी जाएगी और कुछ बहुत लोगों के अकाउंट में आ चुकी है, इस वक्त आ चुकी है इंक्लूडिंग जैसे मैंने बताया including students including foreign worker जो फॉरेन वर्क जो वर्क परमिट पे आए थे, चाहे एलएमआई पे आए थे या ओपन वर्क परमिट पे आए थे या किसी भी तरीके से आए थे, अगर वो उनका ले ऑफ हो गया है that means they have lost the job just because of corona virus and many have many are claiming they have तो उनको ये पैसा मिल रहा है।
hmm हम्म हम्म
और स्टूडेंट्स की तो मस्तियाँ हो गई यहाँ पर, वो तो कह रहे हैं यार ये अच्छा है यहाँ पर <laughs> जितने हमने आए थे कम से कम ये ये तो ये तो मिले, इंडिया जाएंगे नहीं जाएंगे तो सो आप मान के अब आप देखें, ये देखें, आप सोचे अगर कोई स्टूडेंट आया है और स्पाउस वीजे पे हस्बैंड आया अपनी वाइफ को लेकर आया है, जैसे कि दोनों पार्टनर हैं, और स्टूडेंट ने भी पार्ट टाइम काम किया पीछे, अगर उसके मिनिमम इतने फाइव थाउजेंड पिछले साल बन गए और साथ में उसके स्पाउस भी काम कर रहे हैं, so we talking about two thousand plus two thousand, four thousand dollars per month and this will continue for the four months.
हम्म हम्म हम्म
So इस करके इस करके Canada दी हो गई बल्ले बल्ले, बस स्टूडेंट तो मजे कर रहे हैं यहाँ पर और वो कहते हैं that's a good idea and many people have have discussed this on different channels on YouTube कि यार Australia जाना बेकार था, अच्छा हुआ Canada आ गए।
हम्म हम्म
और मेरे ख्याल मेरे को लगता है कि Australia में जो लोग इस बात को समझते हैं या नहीं यार you know whatever reason, I think उनका जब ये थोड़ा क्लियर होता है तो उनका निशाना है कि चलो भाई Canada, चलो भाई Canada, Canada चलते हैं, वहाँ पर ज़्यादा बेटर है। और जस्टिन ट्रूडो को लोग काफ़ी पसंद करते हैं कि he is a very sympathetic towards foreign students, especially from India. I don't know why India, but everybody. तो ये करना है। और स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ, मैं आपको पढ़ देता हूँ क्या है, just for your interest.
कि कौन कौन eligible है। You must be residing in Canada. Can you see the screen?
Yes I can.
हाँ, who have stopped working because of reasons of COVID-19 or eligible for EI regular insurance or exhausted their EI regular benefits between December 29, October 3rd, third तक ही चलना है ये, मतलब I think this policy they will keep on repeating this policy till October 2020. Who had, ये है तीसरी चीज जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये है असली चीज।
हम्म
Who had employment or even self-employed income of at least 5,000 in 2019 or 12 months prior to the date of application and who have not quit their job voluntarily. और जब आप अप्लाई आप करते हैं तो आपको तब आपकी जॉब नहीं होनी चाहिए, और आपको अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करते हैं, अगर आपको मिनिमम अगर अगर आपकी हज़ार डॉलर भी होगी तो नहीं देंगे, हज़ार डॉलर से कम होगी तो आपको वो कंटिन्यू देते रहेंगे। और ये दो दो हफ्ते के टाइम पीरियड में मिलती जाएगी।
हम्म
और इसको अप्लाई करना बहुत ही ईजी है।
हम्म
ऑनलाइन इसकी एक वो होता है, एक you make an account for the Canada Revenue Agency और अप्लाई करो। And I have seen it has come in three days. तीन दिन के अंदर क्लिक आपके अकाउंट में दो हज़ार आप कहते हैं यार दो हज़ार डॉलर कहाँ से आए?
हाँ।
वो कहते हैं thank you from from the Canadian from Canada benefit EFT benefit. So ये ये एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता था, जस्ट इन केस अगर कोई आपसे पूछे कि भी Canada में क्या मिलता है, सो ये हो रहा है।
नहीं, Canada में जो आप कह रहे हैं अमर, इसमें कोई शक की बात नहीं है। मैं रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट Australia हूँ, लाइसेंस एडवाइजर न्यूजीलैंड immigration हूँ।
हम्म
अगर मैं बात Canada immigration को एज ए कंसल्टेंट कंपेयर करने लग जाऊँ Australia immigration से, Australia immigration क्वाइट टफ है और खास हमारी करंट पॉलिसी है।
हम्म
करंट नहीं, मैं हमेशा से कहूँगा Australian immigration is very very difficult compare to the Canada immigration,
standard high है थोड़ा,
बहुत ज्यादा हाई है।
बहुत ज़्यादा। हम्म
अब एक सिंपल बात करें, हमारे यहाँ अगर आप, आप ऑक्यूपेशन लिस्ट उठा के देख लीजिए immigration की, कुल 500 ऑक्यूपेशन है जिसके बेसिस पे आप Canada मूव कर सकते हैं।
हम्म Australia, Australia, ओके।
Australia, सॉरी Australia. अगर मैं कंपेयर करने लग जाऊं Canada की, आप Canada एनओसी कोड जीरो ए बी देख लीजिए, आपको ढाई हजार ऑक्यूपेशन नजर आ जाएंगे।
हम्म हम्म
आपके यहाँ पे करंट प्राइम मिनिस्टर, मैं खुद सुनता हूँ, उनको एडमायर करता हूँ, उनकी कई इश्यूज जो मैंने रिफ्यूजी पे, जैसे सऊदी अरब वाला केस हुआ, Canada एक्ट, Australia ने हाथ खींच लिए, Australia ने हाथ खींच लिए, ठीक है।
हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट। सऊदी का केस हुआ था पीछे, लड़की थी, लड़की थी हाँ हाँ जी हाँ जी
सऊदी का केस हुआ तो जो लड़की, तो मुझे मुझे अच्छा लगा कि Canada में, I mean I am an Australian citizen and proud to be an Australian citizen, लेकिन जो चीज उस समय Canada ने करी वो तारीफ वाली बात है, वो तारीफ मैं करूंगा, ठीक है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
आप Canada में अगले तीन साल में दस लाख इमिग्रेंट्स लिए जाएंगे।
हम्म।
हमारे यहाँ ऑन एन एवरेज अभी पहले 165, 180, 190 तक पहुंच गया था, करंट गवर्नमेंट में 165 आ गया और ये इस बार भी एक एक पचास, एक साठ, एक साल में, मतलब तीन साल में ऑस्ट्रेलिया मोर और लेस पांच लाख न्यू इमिग्रेंट्स लेगा, जिसमें स्किल माइग्रेंट्स भी हैं, रिफ्यूजी भी हैं, पार्टनर वीजा भी है, फैमिली भी है, पेरेंट्स भी हैं, सब। तो ये सच हैगा कि Canada की immigration policy quite lenient compare to Australia, इसमें कोई शक की बात नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज की डेट में एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए ऑस्ट्रेलिया में इमिग्रेट परमानेंट रेजिडेंसी का मिल जाना बहुत मुश्किल टास्क है, इसमें भी कोई शक की बात नहीं है कंपेयर टू Canada.
या
ये सच हैगा।
या
ऑस्ट्रेलिया में unless and until you are highly intelligent, आप top class engineer, top class English eight each in IELTS, या आप ट्रेड के प्रोफेशनल्स हैं, वेल्डर, कारपेंटर, प्लम्बर, तो तो आपका एक बार पीआर हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये डिप्लोमा इन अकाउंटिंग और बैचलर इन अकाउंटिंग करने आ गए या बीबीए करने आ गए या एमबीए करने आ गए, I mean it's next to impossible.
या या यहाँ तो Canada में Canada में तो भरे पड़े हैं स्टूडेंट्स जो बारहवीं के बाद छोटे मोटे डिप्लोमा, केयर गिवर या कोई हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट या कोई you know just I don't know office computer you know application diploma, जो भी कुछ छोटे मोटे कोर्सेज हैं, एक साल दो साल के, जो एक साल वाले भी बहुत हैं, तो वो करने आ गए हैं और वो उनको पता है धीरे धीरे खिंच खिंच के उनको धीरे धीरे दो तीन साल में कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके जॉब लेके कहीं ना कहीं से वो क्वालिफाई कर जाएंगे।
तो इसमें हाँ, right,
मैं समझता हूँ कि मैं समझता हूँ कि Canada की जो पॉलिसी है, क्योंकि करीब करीब तीन लाख स्टूडेंट्स लेता है यहाँ पर, तीन साढ़े तीन लाख स्टूडेंट लेता है हर एक साल, और उसमें China India right on the top, अब चाइना शायद कम हो जाएगा, और इससे काफ़ी इंडियन स्टूडेंट्स को फ़ायदा होता है कि भाई अगर कुछ ना ज़िंदगी में कर पाए, Canada तो है ही है।
right, yep, right, राइट,
अगर ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाए, कोई कुछ नहीं ज़िंदगी में, ज़िंदगी में हर तरह से दरवाजे बंद हो गए, चल भाई Canada चलिए।
right, right,
ये ये एक है। और आई I don't know कि what is the what is the impact on the Canadian education system in the coming years, five ten years क्या होगा। मेरे को लग रहा है, डर लगता है कि वो इंग्लैंड वाला हिसाब किताब ना हो जाए।
yep, right,
और uh, बाकी इस वक्त तो मतलब uh, यह है कि बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं सब।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, आप बिल्कुल सही।
हाँ, तो ऐसा, तो ऐसा ऐसा चल रहा है। चलो, thank you very much Sanjay. मैंने आपका नंबर भी एक यहाँ पर टाइप करके डाल देना नीचे, जिसको कांटेक्ट करना है they can contact you.
Welcome,
दोस्तों दोस्तों संजय कपूर को आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ये एडिलेड में है और ऑस्ट्रेलिया के बारे में, Australia New Zealand also, I think New Zealand also, right?
always welcome. New Zealand, yes, New Zealand.
New Zealand, Australia and New Zealand के बारे में कोई भी अगर आपकी कोई समस्या है, कोई सवाल है, तो आप संजय कपूर को बेझिझक बेझिझक बेशक आप इनको कॉल कर सकते हैं एंड you can discuss.